आप देख रहे हैं ग्लोबल इंडिया टीवी कुमावत का है जिसमें वो अपने स्टाफ को अभधर गालिया दे रही है वहीं रिकॉर्डिंग को ठीक से सुना जाए तो उसमें कहीं कहीं मारपीट की भी आवाज आ रही है बताया जा रहा है कि यह मारपीट खुड प्रभारी प्राचरया दीपा कुमावत स्टाफ के किसी प्राध्यापक के साथ कर रही हैं नाराज कॉलेज स्टाफ ने रीपा कुमावत के खिलाफ मोचा खोल दिया है शरीवार को सभी सहायक प्राध्यापकों व अतिथी विद्वान ने सामोहिक अवकाश लेकर विरोध प्रकट किया इस दोरान बेज जिला मुख्याल इस्थित लीड कॉलेज प्राचारे डॉक्टर वी के जेन से मिले और अपनी प्रतार्ना सुनाई साथ ही उच्चे शिक्षा विभाग और जिला प्रशासन के अधिकारियों को लिखित शिकायत की कुमावत पर अभद्र भाशा और वेवार करने का आरोप लगाया नहीं सोमवार को कॉलेज स्टाफ ने थाने पर पहुँचे उनके खिलाफ कारवाई करने आवेदन दिया जीरन कॉलेज की प्रध्यापक दिव्या खरारे ने जीरन थाने में प्रभारी प्राचार्य दीपा कुमावत के खिलाफ स्टी स्टी की गंभीर राराओं में प्रकरन दर्फ करवाया है प्रभारी प्राचार्य की जंद ही गिरपतारी भी हो सकती है जल रहे हैं तम तो चलो महमें चलिजाओं गआँ पर भी बड़े तरह पर जा में तरहे है अध्य कर आधिया वेलेख यौन यह द्यांने आरख लिए कर अधू के धान के भी में अधस रखी दो जा दूबने अधिक है इसमें एकी यह रख रूपकर इती है कि टीए सर इरपाट जाबी एक दो टीए जान दो टीए रहा है मैं तो नहीं जा रही जाओं वी सर्थ करो सर्थ अभी करो अभी करो अने दो बोल रहा है आप पाट जीए ठीए करो सबस्टाद मेरे पाते हैं आप पर युट गज करो गज़ अभीनी इनस दो ड्रॉड भीजस ड्रॉडेर इंधरे सकते हैं अभी एंगा सबस्टाद में पड़ एक तो बीच़ना इसका रहा है आपको फोड़ी अजया है सरीखो और को vidéosतो मैरिया मैरा सुनू मुझ कर दो मैरा सुनु क्यों हम Abg वह अपर रना है वह ब्याक प्षैस्ट वह इकता र한데 बेट आपको इसको भूमी बहुत चपाल गो रोगटो! मैं साड़ करने शीककी चाफन जाखन गदें! नहीं आपको लए अधी जाखन साल। कि अधीन कई पर किर को दो जागा को लिए, पर लए, वोगर वोगर इहां नहीं.. कुट्टे घ्रेक्ट! मैं रलेकी जर को आपके लिपेन कह से? कुटए कमीज़ आपने मिला गामने साकता है आपनी मेर? मैं थिसको भला जान बाल जाए भलाही आपनी बलाए जाए आपनी मिला जाएelling पुटा है अदर नियों कि विवाद एक दिन का नहीं है ये विवात काफी समय से चल रहा है हम लोग सभी चीजों को सेहन करता रहते कि घर की बाते ठीक है घर में अगर खतम हो जाती अच्छी बाते क्योंकि वो हमारे परदान है और हम उनके अधिनस्त वर्किंग कर रहे हैं और हम लोग चाहते हैं कि जीरन महाविद्याले का विकास दरोत्तर हो इसके लिए हम पूरे प्रयास रहते हैं उनके साथ में किन्तु क्या होता है कि किसी भी कारे के बाद में या किसी भी चीज के लिए एक छोटी-छोटी चीजों पर एक भीनक हो जाना और उसमें इस तरह के शब्दों का प्रयोक करना जो कि मैं शोशल में मतलब यहाँ पर सारवन जनिक रूप से नहीं बोल सकता हूँ मेरे खुद के साथ में उन्होंने कई बार के मैं तुमको थपड मार दूँगी आप ठीक अधिकारी हैं आपको अधिकार हैं आप मुझे डाट सकते हैं आपको लगता है लिकित कारवई कर दीजे लेकिन यह किस तरह के वर्ड हैं उसके बाद में हमारी एक लेड़ी स्टाफ हैं मैं इनके उपर भी हाथ लेकर दोड़े और उनको भी मारने के लिए उसके बाद में एक जेंट सिटाफ है ग्यान सिंग जी बघेल उनके साथ में तो उन्होंने हात ही उठा दिया इसके बाद में हमारे एक मैं है अरे देखिये हर एक व्यक्ति अपनी ऑपनी जाती के सम्मेलन या किसी भी चीज में जाता है तो तुम लोगों को ये चीज़े याद रेजाती दूसरी चीज़े याद नी रहती उसके बाद मैं इन से कहा जाता है कि तुम जालू लगा रहो जालू लगाने के लिए तुमारे यही है मतलब ये ही शब्द होते हैं क्या हर चीज में डेली हम लोग जब कॉलेज से घर से कॉलेज के लिए निकलते हैं तो हमारे अंदर एक भाय का माहूल होता है कि आज क्या होगा हम लोगों के साथ में हर व्यक्ति पूरे भाय के वातावरण में नोकरी कर रहा है तो ऐसी इस्तिति में हम रोजाना के से नोकरी कर सकते हैं एक दिन का होता तो हम भी समझ ले तो कोई दिक्कत नहीं इसके पहले भी उनने इसी द्वेश्टा पूर्ण दो अर्सिती विद्वानों को महा से निश्काशित किया है और जीरन परिशेतर में आप उनकी छवी जानना चाहें तो पता कर सकते हैं महाविध्याले का व्यक्ति नहीं आज एक व्यक्ति पीडित नहीं है इन लोगों को बुलाया नहीं गया यह स्वयम आये सबकी अपनी अपनी एक पीड़ा है और उस पीड़ा को यहां पर मतलब बताने के लिए और फिर उसके बाद में जो हमारे सब्सक्राइब को किसी आरोप प्रत्यारोप का क्या है वो तो दो मिनिट में मैं लगा सकती हूं कि तुम हमारे यहां की अब देखो यह शब्द इसके आगे नहीं बूल सकता हूं कि आप ऐसी ऐसी चीज़े तो देखे महिला तो महिला होती है एक सेकंड में यदि कोई व्य सब्सक्राइब को चाहिए वो सायक प्राध्यापक को चाहिए अतिती विद्वान हो या चतूर्त शेयनिकरमचारियों सभी इतने हद तक परताडित हो चुके उन्हों की अभध्र भाशा से इतने परताडित हो चुके मतलब सूबह शाम उठते बेटते कहा जाता है तुमार के लिए थीक है मतलब डाटती है चिलाती है उन्हों के साथ कहा जाता है गाली गलुच इतनी गंदी गालियां बोली जाती है जिसको हम अभी आप लोगों के समक्ष भी नहीं कह सकते हैं हमने अवगत करा है हमारे लीट कॉलेज के प्राचारियों को और एक आज जो न्यूज आई है उस न्यूज में भी यह है कि लीट कॉलेज के प्राचार जो वीके जैन सर है उनके विरूद भी उन्होंने कुछ करा था मतलब मामले चले तो उसकी शिकायत भी विवागी मतलब कोलेज के कर्मचारी के इशिणी में आते हैं इतने अबहद्र भाषा बोली जाती है लगता है राजनेतिक सरक्षन प्रदान है उनों को और वह लोग डिए ली नहीं बोल सकते हैं कि सरक्षन प्रदान है या नहीं है या आगे क्या है मोथ चाहती है कि जो मंगलवार है उस पर हमारे स्कूल के कॉलेज के सारे विध्यारतिं उनके फ्रदर्शन करें के। वह बहुत कुछ को बहुत कुछ ऑजेता है मैंदम मैंदम कहती है कि आप पास नहीं आपको भभीषी बिगाड़ का जाते हैं चतुरत शेहनी कि जो पाइन्य वह जए रख क्या हैं कि चतुरत शेहनी कि जो सरनी बोल पाया है वह यह जो फ़साऊगा हैma में यह उनके वर्ट थे उनके पोड़ में तुम्हें क्या पासा अंगी मेरे और मेरी महिला इस टाफ की चाति पर नजर रखते हो यह इसके तहट में तुम्हें फसाओंगी यह वर्ड उन्हों की लाइन है क्या आप बताइए कि यह उन्हों की यह मतलब यह परिसर में कहने का लहिजा है उच अधिकारी का यह लहिजा है कि वह इस तरीके से हमसे बात करें मतलब चाहें कि सारी फाइले उपनीचे हो गई है पूरा स्टाफ सामुई काउकाश पेता अकेली वही थी और उन्हों नहीं उपनीचे को और हमारे उपर मंगलवार को यह आरूप लगाया जाएगा कि आप लोगोंने सारी फाइले उपनीचे की मेरा नाम दिव्या करा रहे हैं पहले तो मत्रदेश की मुख्य मंत्री मान्यवार शिवरा सिंग जी चोहन साब और शिक्षा मंत्री मान्यवार नॉक्टर महुनी आदाउजी को धन्यवाद दूँगा जो उनने जीरंग में बच्चियों के लिए बेटा-बेटी के लिए का श्टाफ मुझसे मिलने आया था मैंने इस बात को समानी जिलादी समोदे और उच्छ अरिकरियों को बता दी है इसके खिलाब यदि कोई भी साख से पाये जाएंगे जाच कराके उसके खिलाब जो भी दोची होगा उसके खिलाब करवाई की जाएगी मूल रूप से कि का था मिंशमीयबे आशकते रहा हैं और आपके बात सुनने के लिए जिलादी साथ के साथ नहीं रह सकता है नहीं पिरॉसमें कुछ कभिया है और मैंने तत्काल जो स्टाब मेरे पास आए था उनने प्राड़ के ख़लाब बात कही थी मैंने प्राड़ को भी बताया और प्राड़ को भी तो मैंने का आप उन सभी स्टाप के लोगों से मापी मांगे उनके साथ मेरा है और फिर भी हमने एक कमीटी गठित करेंगे और इसकी जाज कराएंगे जो भी दोशी होगा उसके खिलाब कारवई की जाएगी इसमें राजनेतिक शरक्षन का कोई जो आप बता रहे हैं कोई र जाजनेतिक शरक्षन एसे लोगों को कहीं से भी नहीं मिलता है यदि जो भी गलत करेगा उसके खिलाब कारवई होगी और निश्चित ही हम उनके खिलाब कारवई करेंगे नीमस्ते जीवन ठाकुर की रिपोर्ट